हलो गाइज वलकम बाक तो रिल इस्टेट देशी आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आप प्रोजेक्ट आफ एपेक्स ग्रूप बाइदे नेम क्यू बाक लोकेशन होने वाली है सिदार्द वियार इस विल बी अ डेटेल्ड वीडियो कवरिंग लोकेशन, कर रिव्यू स्टार्ट करने से पहले मैं आप सब लोगों से रिक्वेस्ट करूँ है चैनल को जरू सब्सक्राइब करेंगा आप लोग तो लेट्स स्टार्ट विड़ लोकेशन, लोकेशन होने वाली है आनाइस 24 जो कि इंडिया का वाइडर्स 14 लेन एक्सप्रस वे है, फ 14 किलोमेटर की डिस्टन्स पे है, जो कि हम कवर कर लेते हैं, 20 मिनट की ड्राइब पे एक सीमलस कनेक्टिविटी है, अक्षर धाम से जो हम प्रापरटी की तरफ मूव करते हैं, तो हम क्रॉस करते हैं, शिप्रा मॉल, इंदरापुरम वाली लोकेशन, और राइट हैंड रा जावा शहीद इस्टल, मेट्रो स्टेशन, गाज़ेबाद का नया बसरड़ा, गाज़ेबाद का रेलवे स्टेशन, तकरीबन धाई किलोमेटर की डिस्टन्स पे होने वाला है, प्लस अभी लेटेस्ट नीज्ज जो है, वो है कि शहीद इस्टल से आपका रैपिड रेल की कनेक्टिविटी हो रही है, गौर्चॉक की तरफ और गौर्चॉक से रैपिड रेल या, आपका मेट्रो मूँव करेगी टूवर्स एरपोर्ट की तरफ तो आपको यहां से एरपोर्ट की पर्वाइड हो रही है थूर रैपिड रेल, अगर हम इसके आसपास देखते हैं त संतोष medical college plus dps school already operational है सिधार्थ विहार में सिधार्थ विहार टोटल 700 अकर का land है मातर 20% ही high rise construction allowed है तो एक low density area होने वाला है अगर हम comparison करते हैं north extension से या फिर हम comparison करते हैं इंदरपुरम से तो ये location far better है विकॉज जितनी भी development है ये आवास विकास की authority के अंदर में आता है यहाँ पर जितनी भी roads planned है within the सिधार्थ विहार वो 50 meter की planned है तो जितनी भी properties आपकी बन रही है वो सारी 50 meter की road पे होने वाली है तो connectivity wise और infrastructure wise और low density area ये रहने वाला है प्रस के opposite में 43 acre का park proposed है इतना बड़ा पार्क आपको non extension या फिर इंदरपुरम के अंदर नहीं मिलने वाला project रहने वाला है 5 acres का इसमें 5 towers planned है ये 5 acre का land जो है ये two side open plot है एक तरफ 50 meter road है जिससे आप से धार्थ विहार में एंटर करते हैं एन adjacent आपका 24 meter road है जिसके adjacent आपका 43 acre का park area proposed park area है plot वास्तु compliant plot है north east facing plot आपको मिलना है surrounded by malls, multiplexes, topmost schools, hospitals, metro station, railway station जैसे कि हम location में भी discuss कर चुके हैं पांच एकड की land में 5 tower develop हो रहे हैं जिसमें tower A ये 31 floors का रहने वाला है इसमें एक floor पे 4 units रहने वाली हैं with 4 lifts tower B and C में 31 floors के रहेंगे ये tower जिसमें एक floor पे 4 units रहेंगे with 3 lifts tower D रहने वाला है 30 floors का इसमें एक floor पे 6 units हैं with 2 lifts and tower E में भी आपका एक floor पे 4 apartment हैं जिसमें 3 lifts आपको provide होंगी इसकी height रहने वाली है G plus 33 floors की 1.3 acre central park area के साथ 25,000 square foot of clubhouse provide हो रहा है for only 700 families amenities wise अगर हम बात करते हैं तो open gym, swimming pool, lawn tennis, table tennis, basket box court, bandbenton court, pool table, snooker आप जिन भी amenities का सो सकते हैं वो सारी amenities आपको इस society में provide हो रही हैं तो एक luxury property है जहां एक floor पे around 4 apartments हैं 25,000 square foot of clubhouse है, 700 families के ओपर 1.3 acre central park area है and construction रहने वाला है, my one construction तो property specification wise, amenities wise एक luxury property होने जा रही है 2510 में हमारा 4 BHK आता है, तो especially tower A, यह हमारा 4 BHK वाला रहने वाला है, जहां पर एक floor पे सिफ 4 apartment है, 4 lifts है 2775 square foot का size है, यह अपनी screen पर floor plan देख सकते हैं next size हमारे पास है 2400 square foot का, यह भी हमारे पास 4 BHK है, इसका floor plan अभी आपके सामने आ रहा है अपनी screen पे, आप pause करके अपनी screen को, आप floor plan को पूरा study कर सकते हैं tower B and C में जो आपके sizes आते हैं, यह 3 BHK के sizes हैं, यह भी feature same है, कि एक floor पे 4 apartment रहेंगे, बस lift का जो ratio है, वो कम हो जाता है, यहाँ पर 3 lifts आपको provide होंगी, tower A में 4 lift तो हमारे पास पहला size है, 1960, यह आपकी screen पे floor plan flash कर रहा होगा, next size हमारे पास है, 1680 square foot, इसमें भी 3 BHK आप floor plan आपके सामने आपकी screen पे आ रहा होगा, आप pause करके अपने floor plan को आप पूरा study कर सकते हैं then हमारे पास 1770 का size भी आता है, यह भी 3 BHK आपको provide हो रहा है, floor plan आपके screen पे मैं attach करता चल ला हूँ, tower E में हमारे पास size आता है, 2070 square foot, यह हमारा 3 BHK, 11 by 14 का master bedroom है, 12 by 11 का दूसर bedroom है, तीसर bedroom भी around 11,5 by 12 का space provide हो रहा है, तीनों bedrooms के साद आपका washroom attach है, master bedroom के साद आपका dress room भी attach है balcony आपकी L shape की provide हो रही है, तो अगर आप देखते हैं तो यह tower आता है towards NS24 facing, तो आपको जब L shape balcony में खड़े होंगे, तो पूरा नौइडा तक का view मिलेगा, आपको सामने NS24 आपको provide है जहाँ पर high rises जो आएंगे, वो काफी limited high rises आएंगे, बिल्काव सिधार दिहार जो है, वो आप high rise development होगा, तो यह आपके floor plans होगा है, जहाँ पर हमारे पास 3 BHK and 4 BHK options है, अब बात कर लेते हैं position की, जैसे आपकी screen पे इस time पे आप structure बनता हो देख रहे होंगे, आप property का elevation देख रहे होंगे, तो tower A, tower B and tower C का structure complete हो चुका है, आज finishing भी start हो चुके है, तो position wise September next year तक आप आपको यह property में तीन tower, tower A, B and C का position प्रवाइड हो जाएगा, tower D and E जो है अभी वो initial phase में है, around 30-40% structure complete हो चुका है आपका, दो tower रहे जाएंगे आपके, और my one construction रहेगा, आपका तो इसका position जो commit करके चल ला है, बिल्डर एप्रॉक्स टू येर्स बोल के चल ला है, कि टू य इसमें ये delivery आपको provide कर देगा, अब हम बात कर लेते हैं, developer background की, तो सबसे पहली property इनके सिधारत विहार में क्रामलेन के नाम से आई थी, जो time day delivered हुई थी, and construction quality के साथ deliver हुई थी, उसके बाद next property इनोंने launch करी, इंदरपुरम के अंदर, जिसका नाम था Apex BDEO, आज उसका भी प्रॉक्स दस हजार, साड़े दस हजार रुपए का rate है, QBAC में अगर हम बात करते हैं, तो limited inventory है, maximum sizes जो available है, 2070 square feet में inventory अवलेबल है, जो कि हमारा 3BHK है, with deck balcony के साथ, आपको जो rate प्रॉइड हो रहा है, वो तकरीबान 9000 से लेके साड़े 9000 रुपए BSP प्रॉइड हो रहा और जिन लोग को ये property पसंद आई है, जो लोग इस property को visit करना चाते हैं, मैं अपना नीचे number drop कर रहा हूँ, आप उस पे call कर सकते हैं, या मुझे message कर सकते हैं, अगर phone busy जा रहा है, या pick नहीं हो पा रहा है, thank you all, आप इस channel को like करेगा, share करेगा, subscribe करेगा, मैं मिलता हूँ फि आप सकता है, अडिन व्याए हुआ इस यृफ जिन वा करेगा, या झाप मिलता है, जुए और मिलता हैं, झाक हुआ है झाक हुआ है जूआ है, जूआ झाहर बदाशव हैं, घजिने बदाने हुआ हैं, इसमेर रहा हैं, फैसरे का उम आप पा वraph बहा ही ही उतों हैं ऀुए